हेलो, opclasses के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर आप सभी का एक बार पुनः स्वागत है। आज हम लोगों को पढ़ने हैं 12 अक्टूबर 2020 के मोस्ट एक्सपेक्टेड current affairs. तो चलिए शुरू करते हैं और देखते हैं आज का पहला प्रश्न। पहला प्रश्न है, भारतीय खेल प्राधिकरण ने अपने सभी खेल प्रशिक्षकों से एक वर्ष में कितने बार फिटनेस टेस्ट कराने को कहा है? तो हाल ही में भारतीय खेल प्राधिकरण ने अपने सभी खेल प्रशिक्षकों को एक वर्ष में दो बार फिटनेस टेस्ट कराने को कहा है। यह टेस्ट वर्ष के मार्च व अक्टूबर महीने में किया जाएगा तथा टेस्ट के बाद की जांच रिपोर्ट को व्यक्तिगत फाइल में रखा जाएगा। 24 सितंबर 2020 को प्रधानमंत्री मोदी ने फिट इंडिया मूवमेंट के दौरान इस बात का वर्णन किया था। टेस्ट में पुशअप, 2 किलोमीटर का चालन, नौकासन, वृक्षासन, सूर्य नमस्कार, अनुलोम विलोम तथा मकरासन आदि प्रकार के आसन शामिल हैं। बात की जाए भारतीय खेल प्राधिकरण की तो इसकी स्थापना 1982 में हुई थी तथा वर्तमान में साई के तहत 1500 से अधिक कोच कार्यरत हैं। चलिए देखते हैं आज का दूसरा प्रश्न। दूसरा प्रश्न है, भारत सरकार की ओर से गांधी जयंती पर किस देश को 41 एम्बुलेंस और 6 स्कूल बसें उपहार में दी गईं? तो हाल ही में 2 अक्टूबर को भारत सरकार की तरफ से नेपाल को 41 एम्बुलेंस तथा 6 स्कूल बसें उपहार में दी गई हैं। उन्नीस सौ चौरानवे से लेकर वर्ष 2020 तक भारत सरकार नेपाल को कुल 823 एम्बुलेंस उपहार में दे चुका है। बात की जाए नेपाल की तो नेपाल की राजधानी है काठमांडू तथा वर्तमान में राष्ट्रपति हैं विद्या देवी भंडारी। वर्तमान में नेपाल के प्रधानमंत्री केपी शर्मा ओली हैं। नेपाल का एकीकरण 28 दिसंबर 1768 को हुआ था, जबकि नेपाल का गणराज्य 28 दिसंबर 2007 को लागू हुआ था। चलिए देखते हैं आज का तीसरा प्रश्न। तीसरा प्रश्न है, विश्व दृष्टि दिवस निम्न में से किस दिन मनाया जाता है? तो प्रत्येक वर्ष अक्टूबर माह के दूसरे गुरुवार को विश्व दृष्टि दिवस मनाया जाता है। इस बार विश्व दृष्टि दिवस 8 अक्टूबर को मनाया गया। वर्ष 2020 के विश्व दृष्टि दिवस की थीम थी होप इन साइट। इस विश्व दृष्टि की पहल IAPM यानी international agency for the prevention of blindness के द्वारा वर्ष 1990 में की गई थी।
चलिए देखते हैं हमारा आज का चौथा प्रश्न। चौथा प्रश्न है, हाल ही में किस देश ने हाइपरसोनिक क्रूज मिसाइल जिरकॉन का सफल परीक्षण किया है? तो हाल ही में रूस ने विश्व की सबसे खतरनाक हाइपरसोनिक क्रूज मिसाइल जिरकॉन का सफल परीक्षण किया है। यह परीक्षण रूस ने बैरेंट सागर से किया है तथा यह मिसाइल ध्वनि की गति से आठ गुना तेज गति से चली और मात्र 4.5 मिनट में 450 किलोमीटर की दूरी तय की। रूस का S five hundred air defence system ही केवल हाइपरसोनिक मिसाइल को रोक पाता है। बात की जाए रूस की तो रूस के राष्ट्रपति हैं व्लादिमीर पुतिन तथा वर्तमान में रूस रूस के प्रधानमंत्री मिखाइल मिशुस्तिन हैं। चलिए देखते हैं हमारा आज का अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, हाल ही में किस देश की महिला क्रिकेट टीम ने वनडे क्रिकेट में लगातार बीसवीं जीत दर्ज की है? तो हाल ही में ऑस्ट्रेलिया की महिला क्रिकेट टीम ने वनडे क्रिकेट में लगातार बीसवीं जीत दर्ज करने के बाद इक्कीसवीं जीत भी दर्ज कर ली है। ऑस्ट्रेलिया की महिला क्रिकेट टीम ने ऑस्ट्रेलिया की ही पुरुष क्रिकेट टीम का रिकॉर्ड तोड़ दिया है, जो कि रिकी पॉन्टिंग ने लगातार 21 वनडे मैच जीतकर बनाया था। चलिए देखते हैं हमारा आज का अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, नासा ने भारतीय मूल की किस दिवंगत अंतरिक्ष यात्री के नाम पर एक वाणिज्यिक अंतरिक्ष यान लॉन्च किया है? तो हाल ही में नासा ने भारतीय मूल की कल्पना चावला अंतरिक्ष यात्री के नाम पर एक वाणिज्यिक अंतरिक्ष यान लॉन्च किया है। इस यान ने अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष स्टेशन के लिए चार टन के लगभग कार्गो का परिवहन किया है। इस अंतरिक्ष यान का निर्माण Virginia based company Northrop Grumman ने की है। बात की जाए कल्पना चावला की तो कल्पना चावला का जन्म 17 मार्च उन्नीस सौ बासठ को हरियाणा के करनाल में हुआ था। कल्पना चावला नासा के एस टी एस एक सौ सात अभियान के दौरान कोलंबिया अंतरिक्ष यान के दुर्घटनाग्रस्त होने से उनकी मृत्यु वर्ष 2003 में हो गई थी। चलिए देखते हैं हमारा आज का अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, भारत किस देश के हुलहुमाले में एक सौ बेड वाला कैंसर अस्पताल तथा बाईस हजार सीटर वाला क्रिकेट स्टेडियम का निर्माण कर रहा है? तो भारत मालदीव के हुलहुमाले में एक सौ बेड वाला कैंसर अस्पताल तथा 22 सीटर क्रिकेट स्टेडियम का निर्माण कर रहा है। भारत ने पिछले साल 800 million dollar line of credit की मदद मालदीव को दी थी और उसी मदद के दौरान भारत यह कैंसर अस्पताल तथा क्रिकेट स्टेडियम बना रहा है।
बात की जाए मालदीव की तो राजधानी है माले तथा राष्ट्रपति हैं इब्राहिम मोहम्मद सोलेह। मालदीव वर्ष 1965 में यूके से अलग हुआ था तथा मालदीव का संविधान 7 अगस्त 2008 को लागू हुआ था। मालदीव एशिया का सबसे छोटा देश है। चलिए देखते हैं हमारा आज का अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, बाबरी_मस्जिद विध्वंस मामले में लखनऊ की स्पेशल सीबीआई कोर्ट ने मामले पर फैसला सुनाते हुए सभी कितने आरोपियों को बरी कर दिया है? तो हाल ही में बाबरी_मस्जिद विध्वंस मामले में लखनऊ की स्पेशल सीबीआई कोर्ट ने फैसला सुनाते हुए सभी 32 आरोपियों को बरी कर दिया है। सीबीआई की विशेष अदालत ने 28 साल पुराने मामले में लाल कृष्ण आडवाणी, मुरली मनोहर जोशी सहित सभी 32 लोगों को बरी कर दिया है। 6 दिसंबर उन्नीस सौ बानवे को बाबरी_मस्जिद विध्वंस किया गया था। चलिए हाँ चलिए देखते हैं आज का अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, हिमालयन_चन्द्र_टेलीस्कोप के हाल ही में कितने वर्ष पूरे हो गए हैं? तो हाल ही में हिमालयन_चन्द्र_टेलीस्कोप के 20 वर्ष पूरे हो गए हैं। हिमालयन_चन्द्र_टेलीस्कोप लद्दाख के लेह के हानले में भारतीय खगोल वेधशाला में स्थित है। यह हिमालयन_चन्द्र_टेलीस्कोप क्षुद्रग्रह, उल्कापिंड, ग्रह आदि की खोज के लिए रात में आकाश को स्कैन करता है। यह टेलीस्कोप हानले के माउंट सरस्वती पर 4500 मीटर की ऊंचाई पर स्थित है। यह वर्ष 2000 में स्थापित किया गया था। 11 अक्टूबर 2020 का क्वेश्चन ऑफ द डे है आपका, देश का सबसे बड़ा वाणिज्यिक बैंक है? तो देश का सबसे बड़ा वाणिज्यिक बैंक है एसबीआई। इसके अलावा सेशन ऑफ द डे का क्वेश्चन था, विश्व खाद्य कार्यक्रम के कितने देशों में कार्यालय हैं? तो विश्व खाद्य कार्यक्रम के 80 देशों में कार्यालय हैं। सही उत्तर देने वालों में शामिल हैं निक्की, विनय, शीतल, नैन्सी, मुस्कान, ज्योति, अमित, सोनाली, मयंक, गौरव तथा दिलीप। सभी को बहुत बहुत बधाई।